Good morning students. आज हम पढ़ेंगे गुंजन का पाठ सात, डामन और पिथियस। इस पाठ में सच्चे मित्रता के बारे में बताया गया है। एक डामन है और उसका मित्र पिथियस है। उन दोनों की सच्ची मित्रता यहाँ पर दिखाई गई है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी Reading को। मित्रता अनमोल धन है। सच्चा मित्र मुसीबत में हमारा साथ नहीं छोड़ता, वह मुसीबत में हमारी मदद करता है, सही गलत की पहचान कराता है। यह जो चैप्टर है डामन और पिथियस, दो सच्चे मित्रों की कहानी है। उनकी सच्ची मित्रता देखकर अत्याचारी राजा का दिल भी बदल जाता है। कैसे? तो मैं ये पाठ की Reading स्टार्ट करती हूँ, बड़े ध्यान से सुनिएगा। दोनों मित्रों की सच्ची मित्रता के बारे में। हाँ जी, तो हम स्टार्ट करते हैं। दो मित्र थे, एक का नाम था पिथियस और दूसरे का डामन। पिथियस जहां रहता था उस देश का राजा बड़ा अत्याचारी था। अत्याचारी मीन्स बहुत क्रूर था। उसने कुछ दोष लगाकर पिथियस को कैद कर लिया, मीन्स जेल में डाल दिया, उसके ऊपर कोई आरोप लगाकर, और उसे फांसी की सजा सुना दी। फांसी देने से पहले पिथियस से पूछा गया, तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है? भाई हम तुम्हें फांसी दे रहे हैं, यदि तुम्हारी कोई इच्छा है तो बता दीजिए, हम पूरी कर देंगे। पिथियस ने कहा, मैं अपने परिवार से मिलना चाहता हूँ। पिथियस ने अपनी अंतिम इच्छा क्या बताई कि फांसी से पहले, मरने से पहले मैं अपने परिवार से मिलना चाहता हूँ। राजा ने कहा, पिथियस के बदले कोई दूसरा आदमी जेल में रहने को तैयार हो तो पिथियस को कुछ दिनों की छुट्टी दे दी जाए। मीन्स राजा ने क्या कहा था कि तुम्हें कुछ दिनों की छुट्टी दे दी जाएगी, तुम अपने परिवार से मिल आना, लेकिन शर्त यह है, यह है कि तुम्हारे बदले कोई जेल में रहने को तैयार हो। कोई मीन्स तुम्हारे प्लेस पर कोई दूसरा व्यक्ति।
डामन पिथियस का मित्र था। उसने अपने मित्र पिथियस की जगह जेल में रहना स्वीकार किया। वो मान गया कि तुम अपने परिवार से मिलने चले जाओ और तुम्हारी जगह मैं जेल में रह जाऊंगा। पिथियस अपने परिवार से मिलने चला गया। लौटते समय हवा उल्टी चल रही थी। पिथियस की नाव ठीक समय पर न पहुंच सकी। क्या था? जब पिथियस अपने परिवार से मिलकर वापस आ रहा था तो उस समय हवा की डायरेक्शन जो थी वो उल्टी थी और पिथियस की नाव ठीक समय पर न पहुंच सकी, उसको पहुंचने में देरी हो गई। दूसरी ओर और मीन तरफ, डामन के मन में आनंद की लहरें उठ रही थी। आनंद की लहरें मतलब वो मन ही मन खुश हो रहा था। क्यों? देखिए, आह, आज प्रिय मित्र के लिए मेरा जीवन काम आएगा। क्या मतलब? भाई यदि पिथियस समय पर नहीं पहुंचा तो पिथियस की जगह मुझे फांसी दे दी जाएगी। देखो वो खुश हो रहा है कि आज मित्र के लिए मेरा जीवन काम आएगा। इधर पिथियस सोच रहा था, हाय अगर मैं समय पर नहीं पहुंच सका तो मेरे प्यारे मित्र डामन को फांसी हो जाएगी। देखिए अब ऐसा नहीं है कि पिथियस खुश हो रहा था, उसको अच्छा लग रहा था कि वाह भाई वाह, मेरी नाव जो है लेट पहुंचेगी और जो है मेरे मित्र को फांसी हो जाएगी, मैं बच जाऊंगा। नहीं, इधर जो है पिथियस परेशान हो रहा है अपने मित्र के लिए और उधर डामन खुश हो रहा है कि यदि मेरा मित्र नहीं पहुंचा तो मेरा जीवन मेरे मित्र के लिए काम आ जाएगा। फांसी का समय आ गया। डामन को फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया गया। डामन प्रसन्न था, डामन खुश था कि देखो मेरा जीवन जो है मेरे मित्र के लिए काम आ रहा है। लोग कहने लगे, पिथियस ने मित्र को धोखा देकर अच्छा नहीं किया। सब अपनी अपनी बातें बनाने लगे, कहने लगे कि पिथियस ने जो है अपने मित्र को धोखा दे दिया, चीटिंग की है, झूठ बोलकर अपने परिवार से मिलने गया है। देखो समय पर आया भी नहीं और डामन को फांसी होने लगी। डामन ने चिल्लाकर कहा, ऐसा मत कहो, पिथियस सच्चा मित्र है, वह किसी कारणवश यहाँ नहीं पहुंच पाया।
यस, डामन को गुस्सा लगा कि मेरे मित्र के बारे में कैसा कह रहे हैं। नहीं, वह मेरा सच्चा मित्र है। कोई कारण ही हुआ होगा जो वह समय पर नहीं पहुंच पाया यहाँ पर। फिर उसने जल्लाद से कहा, जल्लाद कौन होता है? फांसी देने वाले। फिर उसने जल्लाद से कहा, भाई समय हो गया है, तुम देर क्यों कर रहे हो? क्या समय हो गया है? किस चीज का समय हो गया है? फांसी देने का समय हो गया है, तो तुम मुझे फांसी क्यों नहीं देते हो? यस, इतने में दूर से आवाज आई, ठहरो ठहरो, मैं पिथियस हूँ, फांसी की सजा मुझे हुई है। पिथियस पहुंच गया और वो चिल्लाकर क्या कहने लगा, आवाज लगाने लगा, ठहरो ठहरो, मेरे मित्र को मत दो फांसी, मैं आ गया हूँ, फांसी की सजा मुझे दो। देखते ही देखते पिथियस घोड़ा दौड़ाता वहां आ पहुंचा, तेजी से भागकर वहां पहुंच गया। उसने झट से कूदकर फांसी के फंदे को अलग कर दिया, जो उसके दोस्त के गले में था उसको अपने दोस्त के गले से अलग कर दिया। उसने डामन को गले से लगा लिया। दोनों की आंखों से आंसू बहने लगे। अब पिथियस ने वह फंदा अपने गले में डाल लिया। देखा कितने सच्चे मित्र थे। राजा चिल्लाया, रुको रुको, मेरे पास आओ, मैं ऐसे सच्चे मित्रों की जोड़ी को तोड़ना नहीं चाहता। मैं चाहता हूं कि आप मुझे भी अपना मित्र बना लें। मुझे आप जैसे मित्रों की बहुत आवश्यकता है, बहुत जरूरत है। राजा ने ऐसी सच्ची मित्रता पहले नहीं देखी थी। इन दोनों सच्चे मित्रों को देखकर राजा को बहुत अच्छा लगा। राजा की आंखों से आंसू बह रहे थे। यस स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा पाठ डामन और पिथियस, जो कि सच्ची मित्रता पर आधारित है। अब हम करेंगे इस पाठ के कठिन शब्द। यस, नंबर वन है अत्याचारी। नेक्स्ट इच्छा। नेक्स्ट छुट्टी। नेक्स्ट आवश्यकता। नेक्स्ट फांसी। यस, नेक्स्ट है तख्ते। फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया गया था ना। यस, नेक्स्ट प्रसन्न। प्रसन्न मीन्स खुश। नेक्स्ट स्वीकार।
नेक्स्ट जल्लाद, फांसी देने वाला जल्लाद। नेक्स्ट पिथियस, पिथियस डामन के दोस्त का नाम था। यस, अब हम करेंगे इस पाठ के शब्दार्थ। यस, फर्स्ट है अत्याचारी। अत्याचारी कठिन शब्द में भी आया है और राजा जो था अत्याचारी था ना, अत्याचारी मीन्स निर्दयी, अन्यायी। यस, नेक्स्ट है दोष। दोष मीन्स कसूर, आरोप। राजा ने कोई दोष लगाकर पिथियस को जेल में डाल दिया था, कोई उसका कसूर बताकर। नेक्स्ट अंतिम। अंतिम मीन्स आखिरी। पिथियस से उसकी अंतिम इच्छा पूछी गई थी, मीन्स आखिरी इच्छा पूछी गई थी। नेक्स्ट मित्र। मित्र मीन्स दोस्त। डामन और पिथियस दोनों सच्चे मित्र थे। नेक्स्ट स्वीकार। स्वीकार मीन्स मान लेना, अपनी गलती को स्वीकार कर लेना। यस, नेक्स्ट है प्रश्न। प्रश्न मीन्स खुश। आज मैं बहुत प्रसन्न हूँ। यस, नेक्स्ट कारणवश। कारण से। यस, पिथियस की नाव हवा उल्टी चलने के कारण देर से पहुंची ना, कारणवश। यस, नेक्स्ट आवश्यकता, जरूरत। यस, किसी भी चीज की आवश्यकता के बारे में हम कहते हैं मुझे इस चीज की आवश्यकता है, जरूरत है। तो स्टूडेंट्स, ये थे हमारे पाठ सात डामन और पिथियस के कठिन शब्द और शब्दार्थ। यस, इस पाठ को अच्छे से देखिएगा और प्रैक्टिस कीजिएगा। Thank you.